तो गाइज कैसे हैं आप लोग? iOS 18.1 beta 3 Apple ने update रिलीज़ किया था वन वीक पहले और बीटा 8 भी एप्पल ने रिलीज़ किया था वन वीक पहले। तो लगभग इनके अंदर जो फीचर था वो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन इसका stable version बहुत नज़दीक है। तो इसके बाद जो फीचर आने वाला है iOS 18.2 beta 1 और इसके साथ iOS 18.1 beta 1, तो ये भी आने वाला है stable version के बाद। तो क्या फीचर आ सकता है, आइए एक एक करके चेक करते हैं। सबसे पहले एप्पल इंटेलिजेंस फीचर के अंदर अगर देखेंगे तो लगभग इसके अंदर आपका कॉल रिकॉर्डिंग फीचर आ गया, सीरी वाला फीचर आया है। इसके बाद फोटो के अंदर क्लीन अप फीचर भी आपको देखने मिल गया। तो अभी इसके अंदर जो फीचर आने वाला है जैसे जेनमोजी है, बैकग्राउंड प्ले है, तो इसके अंदर काफ़ी सारे इंटेलिजेंस फीचर आना अभी बाकी है। तो ये फीचर के लिए आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि ये फीचर अभी बीटा के अंदर नहीं आएगा, इसका stable version काफ़ी नज़दीक है। तो 4 सितंबर या 5 सितंबर iOS 18.1 beta 4 आ सकता है, क्योंकि इसका बिल्ड नंबर अगर देखेंगे तो बिल्ड नंबर के आखिर में आपको देखने मिलता है ई। तो stable version से पहले लास्ट में ये आना चाहिए, तो इसके अंदर आएगा ये। ये आने के बाद इसका जो नेक्स्ट वीक जैसे एप्पल इवेंट इस दिन आएगा इसका आरसी वर्जन। और इसका Final update की बात करें तो इसका Final update आने वाला है 16 सितंबर। 16 सितंबर को क्या है, 9 सितंबर एप्पल इवेंट है, 16 सितंबर जो है फ़ोन मिल जाएगा हर यूजर्स के पास। तो उस दिन इसका stable version लॉन्च करने वाला है एप्पल। तो अभी stable version के लिए 2 वीक्स बाकी है। 2 वीक्स के अंदर काफ़ी सारे जो मेजर इशू है, छोटे मोटे बग्स, इसको एप्पल सॉल्व करने वाला है। अगर आप बीटा 8 के अंदर भी देखेंगे तो बीटा 8 के अंदर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स किया, इसका बैटरी लाइफ, ओवर हीटिंग, काफ़ी सारे जो ऐप्स के अंदर बग था तो उसे भी एप्पल ने फिक्स किया है। तो इसके अंदर अभी तक कोई बीटा है नहीं। अगर इसका रिलीज नोट के अंदर जाके देखेंगे तो कल एप्पल ने एक छोटा सा update एप्पल विजन के लिए किया, बीटा 9। अब बीटा 9 ये ओनली एप्पल विजन प्रो के अंदर। अगर इसके बाद आईफोन आईपैड के अंदर देखेंगे बीटा 9 रिलीज नहीं किया, तो बीटा 9 रिलीज आज कर सकता है, अगर नहीं किया तो कल कर सकता है। अगर कल नहीं किया तो समझ लो बीटा 9 नहीं आएगा, तो डायरेक्ट इसका आरसी आएगा मंडे के दिन एप्पल इवेंट। और जब आरसी आ जाएगा उसके बाद उसका नेक्स्ट वीक के अंदर इसका stable version. और इसके आखिर में आपको ये देखने मिल रहा है विजन ओएस के अंदर भी लास्ट में ये देखने मिल रहा है, लेकिन एप्पल इंटेलिजेंस के अंदर लास्ट में ई देखने मिल रहा है। तो इसके अंदर पक्का एक update आएगा बीटा 4, इसके बाद इसका आरसी वर्जन। तो Final update आपको जो है 16 को देखने मिल जाएगा। तो इसके लिए हमारे को थोड़ा वेट करना पड़ेगा, अभी लगभग 2 वीक्स बाकी है। और इसके साथ अगर iOS 18 beta 8 के अंदर देखेंगे तो इसके अंदर काफ़ी सारी जो iOS 18 का फीचर था ये ऑलरेडी फीचर आ चुका है, जो 200 प्लस फीचर है वो ऑलरेडी ये फीचर आ चुका है। लेकिन जब stable version आ जाएगा इसके बाद जो इसका धीरे धीरे बीटा के अंदर इम्प्रूवमेंट्स होगा और नए नए फीचर आएगा। लेकिन एप्पल इंटेलिजेंस के अंदर जो है काफ़ी सारे फीचर आना बाकी है, तो इस stable version के अंदर आएगा। पहला तो इसके अंदर जेनमोजी, बैकग्राउंड प्ले, इसके साथ आपका चैट जीपीटी और काफ़ी सारे जो फीचर है एप्पल इंटेलिजेंस, तो वो सारे फीचर आना बाकी है। तो इसके लिए अभी बीटा के अंदर आएगा नहीं, बीटा के अंदर आया तो छोटे मोटे एक फीचर आ सकता है, काफ़ी सारे जो बग है उसको एप्पल सॉल्व कर सकता है। इसके बाद स्टेबल वर्जन के बाद इसका जो है काफ़ी सारे फीचर आना बाकी है, तो इसके लिए आप लोग वेट कर सकते हैं। और जैसे आप लोग कमेंट्स कर रहे थे भाई iPhone 15 Pro Max के अंदर एप्पल इंटेलिजेंस फीचर को हमने डाउनलोड और इंस्टॉल किया, तो हम लोग बीटा से स्टेबल के अंदर कैसे जाए? तो भाई ये भी बहुत आसान है। अगर आप डायरेक्ट स्टेबल वर्जन के अंदर जाना चाहते हैं, क्योंकि आरसी होता है रिलीज कैंडिडेट वर्जन, अगर आप उसको डाउनलोड और इंस्टॉल नहीं करते हैं तो डायरेक्ट स्टेबल वर्जन को इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स, जनरल और सॉफ्टवेयर update के अंदर। जब आपका आरसी रिलीज हो जाएगा तो आप जाइए डेवलपर बीटा के अंदर, जाके इसको ऑफ कर दीजिए। ऑफ करने के बाद आपके फ़ोन के अंदर स्टेबल वर्जन आ जाएगा। स्टेबल वर्जन आ जाएगा, उसको इंस्टॉल कर लेना, तो बीटा से आप स्टेबल के अंदर स्विच हो जाएंगे। लेकिन अगर आप बीटा पे रहना चाहते हैं तो बीटा आरसी को इंस्टॉल कर लेना। अगर गलती से आपने आरसी को इंस्टॉल कर लिया है तो आप इसको डाउनग्रेड करके स्टेबल को update कर सकते हैं। वो भी एक रिलीज कैंडिडेट वर्जन ही होता है, क्योंकि वो डेवलपर के लिए पहले लॉन्च करता है, उसके अंदर कुछ इशू बग्स नहीं होता है। उसके बाद जो एप्पल Final update पब्लिक के लिए रिलीज करता है। तो इसके बारे में आप लोग जरूर डिसाइड कर लेना, बीटा वर्जन के अंदर रहना है या स्टेबल के अंदर, जो आपको सही लगे उसके ऊपर जाना। और update करने के टाइम पे मैक या पीसी के अंदर update करना। मैक के अंदर करेंगे तो फाइंडर के अंदर जाके चेक update के अंदर, विंडोज़ के अंदर सेम है, सिर्फ आपको आईट्यून्स इंस्टॉल करना पड़ेगा, बाकी प्रोसेस सेम है। क्योंकि ग्रीन स्क्रीन का इशू आ रहा है, मैं कह दूंगा भाई update कर लो, ग्रीन स्क्रीन का आ गया तो आप लोग नाराज़ हो जाएंगे। तो आप लोग डिसाइड करना update करना चाहिए या नहीं। काफ़ी सारे यूजर्स को देखने मिला, लेकिन iOS 18 के अंदर देखने नहीं मिला, तो ये एक बहुत अच्छा हो सकता है iOS 18 के अंदर। टी के जरिए से update मत करना, किसी किसी को ग्रीन स्क्रीन देखने मिल रहा है, खास करके iPhone 13 प्रो मॉडल जिनके पास है और 14 प्रो मॉडल्स है, तो वो लोग ज़रूर अपने मैक के साथ कनेक्ट करके update कीजिए ताकि इशू ना आए। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन था जो मैं आप लोगों के साथ शेयर किया। वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल की नोटिफिकेशन ऑल पे रखिए, जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे, गुड बाय।